एक थी राणी, क्योंकि राजा की मौत एक हाथसे में हो गई थी, राणी को ही राजे संभालना पड़ रहा था. राणी का नाम था राणी रश्मिवती, राणी इमानदार थी और प्रजा की सेवा में लगी रहती थी, एक दिन उसके दर्बार में तीन नौ जवान आए, रमेश, सुरेश और देनेश. कहो, क्या सहता कर सकती हूँ मैं तुम्हारी? हम आपके दर्बार में काम करना चाहते हैं, ताकि जनता की सेवा कर सके. लेकिन अभी तो तुम्हारी उम्र बहुत चोटी है, तुम लोगों को तो अभी अपनी पढ़ाई पर ध्यान दिना चाहिए. हमारा मन पढ़ाई में नहीं लगता, माता पिता को लगता है कि हम किसी के लायक नहीं हैं, और हम साबित करना चाहते हैं, कि हम लायक हैं. उच्सा बहुत अच्छा है, मगर अभी उम्र कच्ची है तुम लोगों की. अरे उम्र से क्या होता है रानी जी, शास्त्रों में लिखा है कभी किसी के ग्यान को उसकी उम्र के आधार पर नहीं देखना चाहिए. बात तो सही है तुमारी, और अगर सच में तुम अगर ये संकल्प करके आये हो, कि तुमको यहां काम करना है, तो पहले परिक्षा देनी पड़ेगी, तीन परिक्षा, एक शारिरिक परिक्षा, एक बुद्धी की परिक्षा, और एक देश भक्ति की परिक्षा. और ये क्या है? वो मंत्री महोदे तुम्हे समझा देंगे, हमारे पास समय नहीं है अगर तुम लोग तयार हो तो बताओ हाँ हाँ हम तयार है किसी भी परिक्षा के लिए मैं भी तयार हूँ, कुछ भी कर गुजरने के लिए तो ठीक है मंत्री जी, आप इन तीनों की परिक्षा कल से ही शुरू कर दीजिए जोआ ग्यारानी सहबा अगरे दिन से ही तीनों की परिक्षा शुरू हो जाती है पहले शारिरिक परिक्षा, यानि किस में कितना है दम, ये देखेंगे हम क्योंकि शरीर में दम होगा, तभी तो प्रजा की सेवा में दम लगा पाओगे अ, हमें क्या करना होगा? वो पेड दिख रहा है, जो सबसे पहले चड़ेगा उस पेड, दर्बार में नौकरी पाने के अवसर उसी के बढ़ जाएंगे मैं चड़ता हूँ अरे रुको रुको, गिंती गिनने दो, एक, दो, तीन तीन की गिंती के बाद रमेश और सुरेश भाग कर पेड के पास गये मगर दिनेश आराम से पेड के पास गया जैसे ही रमेश और सुरेश आधे पेड तक चड़ गये दिनेश ने उन दोनों की टांग पकड़के उन्हें नीची गिरा दिया और खुद पेड़ पर चड़ गया दिनेश की जीत हुई अरे लेकिन इसने बेमानी की बेमानी नहीं की, बुद्धी लगाई शरिर के दम के साथ दिमाग में भी दम होना चाहिए क्यों मंत्री जी हाँ हाँ, बात तो तुम्हारी सही है लेकिन बात अगर बुद्धी की है तो बुद्धी की असली परिक्षा हम कल लेंगे शाम को जाकर मंत्री रानी को सब बता देते हैं हम, यानि दिनेश उन सब में ज्यादा होश्यार है जी रानी सहबा अगले दिन तीनों की बौद्धी क परिक्षा का समय होता है आज हमें क्या करना है मंत्री जी थोड़ा सब्र करो, कल जल्द बाजी में ही हारे थे तुम सही कह रहे हैं मंत्री जी आरे तू क्यों ज्यादा बोल रहा है तू भी तो हारा था ना कल ए दिनेश ज्यादा हो श्यार मत बन अरे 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 लड़ो मत आज की परिक्षा पर ध्यान दो आज की बावतिक परिक्षा में ये कुछ बोरे हैं कुछ में नमक है और कुछ में रूई जिसको जो ले जाना है उठालो देखते हैं कि कौन जल्दी से कोई भी एक बोरा नदी के उस पार लेकर जाता है समय शुरू होता है अब तीनों बोरों की तरफ बढ़ते हैं सुरेश नमक की बोरी भारी है ले जाने में मुश्किल होगी हाँ हाँ सही कह रहा है रूई हलकी है हम दोनों रूई लेकर चलते हैं अरे बई मैं तो नमक लेकर जाऊंगा रमेश और सुरेश ये सोच कर हसते हैं कि आज तो दिनेश हार ही जाएगा दोर शुरू होती है एक, दो, तीन तीनों नदी की तरफ भागते हैं रूई में वजन कम होने की कारण रमेश और सुरेश आगे निकल जाते हैं और दिनेश थोड़ा पीछे पर जैसे ही वो सब नदी में जाते हैं दिनेश की बोरी का नमक गलने लगता है और वजन कम हो जाता है जबकि रमेश और सुरेश की रूई में पानी भर जाता है और बोरी का वजन बढ़ जाता है अरे ये इतनी भारी क्यों हो गई रमेश अरे मुझे क्या पता शायद जादू ही बोरी है अरे लगता है कि हम बेवकूफ बन गए बने नहीं हो तुम हो ही बेवकूफ इतना तो पता होना चाहिए कि पानी में नमक गल जाएगा दिनेश का पूरा नमक गल जाता है और बोरी खाली हो जाती है वो जल्दी से रेस पूरी कर लेता है इस परिक्षा के विजेता भी दिनेश ही है उसने दिमाग लगा कर दिखा दिया कि वो बौधिक परिक्षा में भी रमेश और सुरेश से आगे है अब कल तुम्हारी देश भक्ती की परिक्षा होगी जो स्वैम रानी मा लेंगी रात को फिर मंतरी रानी के पास जाकर बता देते हैं कि आज की परिक्षा में कैसे दिनेश ने अकलमंदी दिखाई और बौधिक परिक्षा में भी उसी की जीत हुई हरी वा, दिनेश तो हमारे बहुत काम आ सकता है हम उच्साइद हैं कल की परिक्षा के लिए वो तो चीक है रानी साहबा लेकिन हमने सुना है कि पडोसी राजे का राजा आकाश्टीप हमारे राजे की सीमा में घुसपैट कर रहा है ये तो चिंता की बात है हमें जल्दी कुछ करना चाहिए अगले दिन रमेश, सुरेश और दिनेश अपनी आखरी देश भग्दी की परिक्षा के लिए दर्बार में आते हैं प्रणाम रानी साहबा नमस्कार रानी जी प्रणाम रानी मा हमने तुम्हारी परिक्षा पर गौर किया दिनेश आगे हैं हम तुम तीनों में से किसी दो को ही दर्बार में काम दे सकते हैं किसी एक को आज जाना होगा तो देश भग्दी की परिक्षा के लिए तयार हो पूरी तरह से मैं तीनों से एक ही सवाल करूँगी जिसका जवाब सबसे सही लगेगा उसे तो नौकरी मिल ही जाएगी फिर दूसरे सबसे सही जवाब देने वाले को भी काम मिलेगा आप लोगों का समय शुरू होता है अब ज्यादा सोचने का समय नहीं होगा जो मन में पहली बात आए उसका जवाब दे तो सवाल ये है कि तुम इस मिट्टी के लिए क्या कर सकते हो मैं इस मिट्टी को साफ रखूँगा यहां के लोगों के भोजन की कमी को मैं पूरी करूँगा मैं यहां के लोगों को गले लगा लगा के उनको खुशी दूँगा रानिमा और गरीबों के लिए घर बनवाऊंगा मैं इस मिट्टी के लिए किसी की जान भी ले सकता हूँ रानिमा मंत्री दिनेश को एक तलवार दो जी रानी जी दिनेश पडोसी राज आकाश दिप की जान तुम्हारे हाथ में है जाओ अपना काम पूरा करो आज रात को तो मुझे पर हमला करोगे जब वो सो रहा होगा दिनेश वहां से चला जाता है रानिमा यह आपने क्या किया अभी किया नहीं है मंत्री जी आप आकाश दिप को संदेशा भिजवाओ कि पडोसी देश का एक कातिल रात को उन पे हमला करेगा और दिनेश को पकड़वा दो अरे यह आप क्या कह रही है और क्यूं कर रही है आप ऐसा राजय को लगेगा कि हमने उसकी मदद की उसकी जान बचा कर वो हमारे राजय का पीछा छोड़ देगा और हमारा एहसान मंद हो जाएगा और दिनेश का क्या होगा इस राज्य को दिनेश जैसे शातीर और लड़ा को लोगों से ज्यादा जरूरत है ऐसे लोगों की, जो लोगों को खाना खिलाने की और खुश करने की बात करें और ये गुण सुरेश और रमेश में हैं, इन्हें नौकरी दिदो दिनेश बहुत चतुराई से नौकरी हडपना चाता था, जिसके लिए उसने रमेश और सुरेश जैसे दोस्तों का भी नुकसान किया पर रानी ज्यादा चतुर निकली, उसने एक तीर से दो निशाने लगाए दिनेश जैसे खुंखार युवक को राजय से बाहर करवा दिया और पडोसी राजा आकाश देप को अपना एहसान मन कर लिया पूरा दरबार रानी की जैजैकार कर रहा था